ये कांग्रेस पार्टी इस हाल पे क्यों आई, उसका कारण समझना आपके लिए और दर्शकों के लिए बहुत।
जनता के लिए।
कांग्रेस पार्टी में जो लोग निर्णय कर रहे हैं उन्होंने आज तक क्लास के मॉनिटर का चुनाव भी लड़ा नहीं, ठीक है।
क्या बोल चुके हैं,
अब जिस आदमी को चुनाव ही नहीं लड़ना उसको क्या मतलब है कि ग्राउंड पे क्या रियलिटी है। मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, मेरा मेरे बात सुनो ऐश्वर्या जी।
पर पार्टी का तो बेड़ा गर्क हो गया। प्लीज बोलिए,
1998 में मैं कॉलेज से निकल रहा था, मैं टीवी पर जिस आदमी को देखता था कांग्रेस का प्रवक्ता, वो भी आज ही भी वही बैठा है, वही वही लिख के देता है कि राम मंदिर में नहीं जाएंगे और अपने सिग्नेचर करता है, अपना नाम ऊपर लिखता है। दूसरा आदमी बताता हूँ, अरे नहीं आपको पता पड़ रहा है और आपके दर्शकों को भी पता पड़ रहा है।
नाम नाम नहीं लेंगे आप। हाँ ठीक, आप समझ गया मैं। हाँ ठीक, आप बोलिए
दूसरा आदमी जो टिकट देता है, जैसे फलाना को सूरत से टिकट देना और साइन करता है, उसको ऐश्वर्या जी उत्तर प्रदेश और बिहार अलग राज्य है, इस पे कंफ्यूजन है।
को यहां से टिकट देना है। हाँ मैं मजाक कर रहा मजाक कर रहा
मैं आप अगर मैं भगवान राम के दिन आज आपको बोल रहा हूं, मैं झूठ मैं झूठ नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं।
आप मेरे को यह बता रहे हो कि कांग्रेस में गौरव जी, Rohan जी,
अगर अगर मैं आपको एक चुनौती, मैं मैं ऐश्वर्या जी मैं आपको आपके मैं आपको चुनौती दे रहा हूं और ये जो सुन रहे हैं सारे रिपोर्टर्स को बोल रहा हूं, आपका रिपोर्टर तो उन जा ही नहीं पाएगा, पर कोई दूसरे चैनल का दूसरे अखबार का जाके पूछ ले, पूछ ले उनसे कि उत्तर प्रदेश की पांच लोकसभा क्षेत्र का नाम बता दो।
कांग्रेस में ऐसा नेता है कोई जो टिकट दे रहा है उसको यह नहीं पता कि this is अमेजिंग. हाँ अच्छा, वो तो जरा नहीं देते। कीप Rohan जी आल्सो। हाँ जूम ऑन। क्या बात कर रहे हैं आप? ये दस साल का बच्चा बता सकता
अगर वो एक मिनट वो एक मिनट में बता, मैं एक मिनट साठ सेकंड दूंगा, वो बताएंगे सूरत, मैं वो बताएंगे लखनऊ, फिर वो तीसरा बताएंगे रांची, चौथा वो बताएंगे कलकत्ता और पांचवा हाँ
क्या बात कर रहे हैं? उत्तर प्रदेश का Rohan
मैं झूठ नहीं बोल रहा। अब तीसरा आदमी का भी सुनो, पहले आप, मैं नहीं इनको मैं साहब इनको छोड़ने की बात नहीं, मैं तो उनके मुंह पे भी बोल सकता हूं, Seriously बोल रहा हूं।
नहीं नहीं, आप मतलब अब छोड़ने के बाद आप उल्टे हाथ का मार रहे हैं कि seriously? No but but seriously Gaurav.
तीसरे आदमी का डिस्क्रिप्शन सुनो। मैं 1992 में दसवीं क्लास में था।
हम्म
मेरे पिताजी मेरे को अंग्रेजी का अखबार पढ़ने का बाध्य करते थे कि अपना आउटलुक बना, और और हमारे घर पे हम छोटे शहर में रहते थे, एक दिन लेट आता था अखबार, जैसे आज का अखबार कल आएगा।
हाँ मेरे भी बाबूजी आज तक हाँ बोलते हैं पढ़ो पढ़ो। आप पाली से पढ़े हुए ना
हाँ, फिर वो आता तो मैं पढ़ता कि आज कांग्रेस पार्टी ने मैनिफेस्टो जारी किया, फलाना ने जारी किया।
Rohan जी को भी।
मैं 1992 में दसवीं में था, आज 24 आ गया, वही आदमी मैनिफेस्टो बना रहा है। अगर उसके आइडिया में दम होता तो बावन पे क्यों आते, बयालीस पे क्यों आते? पार्टी को समझ ही नहीं है इन चीजों की।
आज कांग्रेस पार्टी, आज कांग्रेस पार्टी ऐश्वर्या जी आ, मोदी जी का विरोध करते करते अपनी स्वयं की नीतियों का विरोध करती है।
Rohan जी को भी रखिए।
उदारवादी नीति, निजीकरण की नीति, वैश्वीकरण की नीति, वेल्थ क्रिएटर्स की नीति, सबका विरोध करती है। जो पीवी नरसिम्हा राव साहब के समय लागू हुई, जो डॉक्टर मनमोहन सिंह जब वित्त मंत्री थे जब लागू हुई। आज कांग्रेस पार्टी मोदी जी के विरोध में इस तरह पागल हो गई।
नहीं, मोदी का विरोध वो इसलिए करते क्योंकि लेकिन।